हाई दोस्तों आज हम आपको दसमलों का रूट निकलना सिखाएंगे तो चलिए देखते हैं सुरू करते हैं पर ड्रिक द्वारा देखते हैं तुरिक किस किस पर लगेगा यह देखिए यह दसमलों की दो अंक तक है जीरो के साथ है तो देखिए यह जब इसका निकालेंगे तो लाश्ट वाली संख्या जो है थिरी है नाइन है, नाइन का रूट होता है थिरी, अब देखिए यहाँ पे दस वालोक इंख पि लगा है अब जब बाहर करेंगे तो दस मलोक एक अंख पे हो जाएगा, तो यह हो गया इतना, यह हो गया एंसर इसका इसी प्रकार इसका करेंगे यह लास्ट वाली संख्या 64 है इसका रूट जब निकालेंगे तो 8 आजाएगा यहाँ पर दसमलो चारंग पर है और इसमें जब बाहर करेंगे तो दसमलो दो अंग पर आजाएगा यह होगी answer अब इसी प्रकार यह है लास्ट की संख्या 121 है तो 120 का जब रूट निकालेंगे तो हो जाएगा बार है और यह चार अंग पर दसमलो तो यानि कि दो अंग पर आजाएगा यह होगी answer यहाँ तक तो आप ट्रिक से लगा लेंगे बात यहाँ बचती है तो बात देखे इसको हल करने के लिए भाग बिधी से हल करेंगे इसके लिए हम इस प्रकार लिखते हैं इसको जोड़ा बनाके पॉइंट नाइन एक जीरो लगा लगे तीछे फिट दसमलो एक दो अंग तक कहेगा तो एक जोड़ा और बढ़ाएँगे दसमलो तीन अंग तक कहेगा तो एक जोड़ा और ऐसे बढ़ाते हुए चल जाएगे अपने आप बढ़ाएंगे अब इसमें देखे करेंगे अब देखे इसमें देंगे भाग तो ये 9 से देंगे 9 बार जाएगा 10 से देंगे तो 90 से जादा हो जाएगा तो देखिए 9 से 9 बार करेंगे तो यह हो जाएगा 81 इसको जब घटा देंगे तो यहां आ जाएगा 9 और यह एक जोड़ा और उतार लेंगे यह भाग कितनी बार गई यह भाग उपर यहां पर लिख दे 0.9 ठेक इसके बाद अब क्या करेंगे इसको जोड़ते हैं इसको जब जोड़े दो ये हो जाएगा8 अब भाक कितनी बार जाएगी पांच बार ले जाएंगे तो ज्यादा आजाएगा देख लेज़ेगा आप चार बार लेके जाएगे चार बार ऐसे करेंगे इसके बार यहां पर करेंगे तो 736 आजाएगा चार बार करेंगे अब दिखिए इसमें घटा लीजे चार यहां 9 से 3 जाएगा 6 यहां 8 में से 1 188 इसके बाद भाग देजिए यह देखे चार बार गया यही हो गया answer दसमलत दो अंक तक निकालना होगा हमें तो यही हो गया answer अगर तीन तक निकालेंगे तो भाग और बढ़ाएंगे जितना तक निकालना होगा तो भाग ऐसे बढ़ाते जाएंगे इसे प्रकार कोई भी question अगर मालेजे यह कोई question हो गया under root 0.64 इसका भी इसी से निकलेगा तो आप निकालेगा अगर आप नहीं निकाल पाएंगे तो comment में करिएगा हम और भी निकालेंगे तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हम हमारे चैनल को subscribe और वीडियो को लाइक जरूर करिएग क्योंकि अगर हम दोस्तों और निकालेंगे तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा तो हम सोच रहें थोड़ा सा वीडियो छोटा बनाए ताकि आप लोगों को अच्छा भी लगे और समझ भी बढ़िया साथ तो चलिए दोस्तों अगर वीडियो हमारी अच्छी लग मिलते हैं नेक्ट वीडियो है तब तक के लिए धन्यवाद